कि यह आप देख सकते हैं सिर्षा वाय आजपास के चेतर से पूरुन सुरिया ग्रेंड जो है दिखाई देगा हम यह आपको लाइब तस्वीरें जो है इस समय दिखा रहे हैं यहां पर सिर्षा से भी और एलनाबाद से भी यह पूरा अच्छे से दिखाई देगा सिर्षा वाय आजपास के चेतर में जो है आन्सिक बादल होने की वज़े से जो है तोड़ा दिकत है पलपल की तरफ सही है आप लाइब तस्वीरें देख सकते हैं है अब ही कुछ ही सभाद आप देख सकते हैं यह कुछ ही देर तक यहां रहेगा जो पूरन सुरिय ग्रहन है वो आपके अपने रहें और अभी यह देखिए यह देखिए आप पूरी तरह से निकल रहें सकते हैं कि यह अब यह कुछी देर में लाइब तस्वीरिया आँ देख सकते हैं अद्बुध नजाराय और दो हजार बीस की एक खगोलिय घटना से परिचित होंगे इसका आंसिक प्रभाव जो है यह एक खगोलिय घटना जो बताई जा रही है सूरिय ग्रेंड जो है यह एक बड़ा सूरिय ग्रेंड है 2020 का और इसका जो आंसिक प्रभाव है वो हर तरह से देखने को मिलता है अलग-अलग छेत्रों में अगर बात करें हम साइंटिफिक कारणों का तो साइंटिफिक कारण भी इसके जो है रहते हैं और जोतिस के हिसाब अब इसमें कई ऐसे प्रभाव रहते हैं जिसका अनुमानन जोतिश विज्ञान के अंदर बहुत सारी इसकी जो है धारनाई बताई गई है इसके बारे में एक्स्प्लेइन किया गया है कि पुर्ण सूरिय ग्रेंड अब बादल अधिक होने के वज़े से कई जगें यह जो है सूरिय ग्रेंड नहीं देखा जा सकेगा बागी यह सिर्शा की तस्वीरे हैं जो आपके सामने आ रही है कि अजिए कि अजिए कि यह कुछी समय तक रहेगा बादल जो है सफेद बादल इसके सामने जब आते हैं तो बिल्कुल यह चमक उटता है लेकिन अगर बादल नहीं होंगे तो आप इसे बड़े आसानी से और बहुत ही अच्छा तरीके से देख सकते हैं यह देखिए अब बादल नहीं है तो यह बहुत खूबसूरत बिल्कुल दूज के चांद की तरह आपको दिखाई देगा और जब सफेद रंग के बादल इसके सामने आते हैं तो यह पूरी तरह से चमक उटता है यह किवल अन्वान लगाया जा सकता है कि सूर्यक रहन है लेकिन दिखाई नहीं देगा और जब बादल हट जाएंगे तो यह बहुत खूबसूरत दिखाई देता है तीन से चार मिनट तक यह पूरुन रूप से दिखाई देगा और इसके बाद धीरे धीरे यह घर्ता चला जाएगा बिल्कुल लाइव तश्वीरे आपके सामने है सिर्षा, एलनाबाद, रानिया और कई जगे से यह हमारे पास लगतार तस्वीरे आ रही है जो हम आपको दिखाएंगे जो हम आपके सामने है झाल झाल